नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ मनोकामनाएँ पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूँगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद उस पूरे palm का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर के लेंथ आपके palm के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी व हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है, जिसके तहत इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं, कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना, सब आपके बेसिक नेचर में रहेगा। पेशेंस थोड़ा सा कम देखने को मिलता है, क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है, इसलिए अपने थॉट्स को बहुत जल्दी एक्शन के रूप में कन्वर्ट करने वाले यहाँ पर आप देखने को मिलेंगे। किसी के अंडर में ज़्यादा कंफर्टेबली वर्क नहीं कर पाते, क्योंकि खुद के रूल्स, रेगुलेशन, एथिक्स या मन मुताबिक काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं। और यहाँ पर सारे फिंगर के कंपेरिजन में जो फर्स्ट फिंगर है जुपिटर की, वो उसकी लेंथ बहुत ज़्यादा है। तो इस कंडीशन में आप जैसे जातक रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर के देखने को मिलते हैं, जिसके तहत कभी कि, किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते हैं। और इस कंडीशन बहुत अच्छे लीडर, एडवाइजर, गाइडर, कंसल्टेंट या बहुत अच्छे टीचर बनते हुए पाए जाते हैं, जिसके अंतर्गत किसी समूह का अच्छा नेतृत्व कर पाना, लोगों से अच्छे तरीके से काम निकलवा पाना, सिचुएशन हैंडलिंग कैपेसिटी ये बहुत अच्छी देता है और थोड़ा जो है आपको डोमिनेटिंग नेचर भी देगा, इसीलिए किसी की ज़्यादा सुनने की आदत आपके अंदर नहीं रहेगी। यहाँ देखें तो आपका जो लिटिल फिंगर है उसकी भी लेंथ तकरीबन ठीक है, क्योंकि थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक पहुंच रहा है। तो इस कंडीशन में मैनेजमेंट बहुत अच्छा होता है, पंचुअलिटी और एक प्रकार से देखें कमिटमेंट्स, तो ये सारी चीज़ें बहुत परफेक्ट देखने को मिलती है। जो भी काम आप अपने हाथ में लेंगे, अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन कर पाने में सक्षम रहेंगे। और इस कंडीशन में कम्युनिकेशन स्किल अथवा मार्केटिंग स्किल, वर्क मैनेजमेंट अच्छा होता है। और यही रीज़न है कि किसी भी परिस्थिति माहौल में आपको ढाल दिया जाए, बड़ी सरलता से आप ढल पाने में सक्षम रहेंगे, क्योंकि आपके फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला जो है वो मित्रतापूर्वक स्वभाव को दर्शा रही है। इसीलिए सभी व्यक्ति से तकरीबन अपने अच्छे संबंध बना करके चलेंगे। थोड़ा बहुत अनबन मतभेद भी होगा, क्योंकि यहाँ पर आड़ी रेखा भी है, लेकिन सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला मजबूत है, तो इसीलिए सारे रिश्तों को अच्छे से हैंडल कर पाने में सक्षम रहेंगे। फिंगर के बीच में जब ऐसा गैप होता है तो ये इंडिपेंडेंस ऑफ थिंकिंग को यहाँ पर दर्शाता है। इसीलिए आप जैसे जातक बहुत बड़े थिंकिंग अप्रोच के यहाँ देखने को मिलते हैं। इसके तहत सुन सबकी लेंगे, लेकिन अंततः करेंगे अपने मन की या अपने बुद्धिमत्ता से कोई भी निर्णय लेने वाले रहेंगे। बहुत जल्दी किसी के द्वारा इन्फ्लुएंस नहीं होते हैं। हालांकि यहाँ पर जो आपके फिंगर के नोट्स है वो डेवलप क्लियर कट नहीं है, तो थोड़ा ये कंफ्यूजिंग माइंड डेफिनेटली देता है, जिसके तहत कोई भी डिसीजन या प्लानिंग करते समय किसी ना किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है। फेलेंजेस यहाँ पर आपका डेवलप ठीक है, इंटरनल मास की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता इसमें ठीक देखने को मिलता है। और थंब का साइज यहाँ पर शॉर्ट है, जिसके तहत टू द पॉइंट बात करना, सुनना ही आपको ज़्यादा पसंद रहेगा। बेफिजूल, बेकार या हवा की बातें में आपका ज़्यादा रुझान ध्यान नहीं रहेगा। जो भी बात करेंगे सीधे टू द पॉइंट या लॉजिकल वे से बात करना ज़्यादा पसंद करते हैं। यहाँ पर आपका यव का चिन्ह भी है, इस कंडीशन में खुद का घर हंड्रेड परसेंट बनता है। और यव का चिन्ह में सबसे महत्वपूर्ण बात यह रहती है कि ये इंट्यूशन सिक्स्थ सेंस बहुत बेहतरीन देता है। तो अगर इस कंडीशन में आप पूर्वानुमान, आभास, सपनों के माध्यम से भविष्य का दृश्य देख पाने जैसे योगों को चाह रहे हैं और ज़्यादा देखना तो इस कंडीशन में मेडिटेट करना या धार्मिकता के अंतर्गत पूजा पाठ या दान धर्म करना बहुत ज़्यादा शुभ होता है। इससे लाइफ में पीसफुलनेस और हैप्पीनेस भी बढ़ता है और इंटेलिजेंस तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इस प्रकार का फॉर्मेशन देता है। लर्निंग बहुत अच्छी देता है। फ़र्स्ट फ्लेंस पर जब आड़ी रेखा हो तो कंफर्टेबल अर्निंग ओवरऑल लाइफ में देखने को मिलती है और जहाँ थंब का जॉइंट पॉइंट है वहाँ मांसल कम है तो समय परिस्थिति के अनुसार अपने डिसीज़न से प्लानिंग्स के अंदर भी ईजिली चेंजेस आप अडोप्ट कर पाने में सक्षम रहेंगे। palm का जो आपका यहाँ पर साइज़ है, वो आपकी लंबाई में बहुत अच्छा रिएक्ट कर रहा है, जिसके कारण यह lots of dream desire ambitions को दर्शाता है। जीवन के प्रति बड़ी सोच अप्रोच यहाँ देखने को मिलती है। और वही बात करेंगे गुरु के क्षेत्र के रिगार्डिंग तो यहाँ गुरु पर आपका स्टार का एक फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। इस प्रकार का जब भी स्टार देखने को मिलता है तो समाज में पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान की पूर्ण प्राप्ति के योग बनते हैं। स्टार का चिन्ह जब भी किसी यहाँ पर पर्वत पर विराजमान होता है तो उस ग्रह का जो महत्व है जीवन में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब जैसे ये गुरु है तो गुरु का महत्व बढ़ने के अंतर्गत आपसे ऐसे ऐसे लोग एडवाइस लेने आएँगे जिसका आपको ज्ञान ही नहीं है प्रॉपर। दूसरा, सांसारिक सुख या पारिवारिक सुख बहुत अच्छा देता है, यानी दाम्पत्य सुख इस कंडीशन में बहुत अच्छा देखने को मिलता है। और ये पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान आपको कार्य क्षेत्र में ही नहीं बल्कि आपके एक प्रकार से पर्सनल लाइफ यानी आपके फैमिली में, सोशल लाइफ में भी आपका बहुत अच्छा रुतबा बना देने वाला रहेगा। तो बड़े बड़े लोगों को आपके सामने सर झुकाना पड़ेगा। तो ये फॉर्मेशन बहुत अच्छा माना जाता है। इस कंडीशन में जितना ज़्यादा धार्मिक रहें, जैसे दान, धर्म, पूजा पाठ करते रहना या धर्म के प्रति लोगों को रुझान ध्यान देते रहना, उतना ज़्यादा भाग्योदय या उतनी ज़्यादा उन्नति जीवन के प्रति देखने को मिलती है। तो गुरु पर इस प्रकार का चिन्ह होना जीवन में एक सिंगल चीज़ की किसी की कमी होने नहीं देता। और अगर बात करें प्रॉपर्टी या प्रॉस्पेरिटी की, तो ये फॉर्मेशन भी बहुत अच्छा प्रॉपर्टी लाइफ में देता है। उम्र तकरीबन 36 के बाद से प्रॉपर्टी के योग बहुत अच्छा ये बनाने लगता है। यहाँ पर जो आड़ी रेखा की एक दो श्रृंखला भी है, ये दयालु किस्म के नेचर को दर्शाता है। तो आप जैसे जातक कभी किसी का गलत कर ही नहीं एक प्रकार से पाते, चाह करके भी। बहुत साफ़ सुथरे और एक प्रकार से सॉफ्ट हार्टेड यहाँ पर्सनैलिटी के देखने को मिलते हैं। धर्म के प्रति रुझान डेफिनेटली रहने वाला है और एनिमल लवर, पेट लवर या सोशल वर्कर भी यहाँ पर आप देखने को मिलेंगे। तो गुरु अपने आप में बहुत वेल पोजीशन में है, मेमोरी बहुत अच्छा देता है इस कंडीशन में, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी क्रिएट करते हैं। तो हर क्षेत्र के रिगार्डिंग कहीं ना कहीं अच्छा खासा ज्ञान अर्जित कर पाने में सक्षम रहते हैं। शनि की स्थिति पे एक दिक्कत सिर्फ़ ये है कि जो लक लाइन है वो पूर्णतः शनि तक नहीं पहुँचा। तो इस कंडीशन में क्या रहता है कि आपकी हथेली में भाग्य है, लेकिन वो उतनी संतुष्टि नहीं दे पाता जितना आप एक्सपेक्ट करते हैं। एक्सपेक्टेशंस के रिगार्डिंग ये रिज़ल्ट नहीं देता।
अब जो आपकी भाग्य है उसका अगर प्रारंभिक हम समय देखेंगे तो वो निकल के तकरीबन यहाँ पर आएगा आपका अराउंड ट्वेंटी एट और नाइन, यानी इसी उम्र से आपका जो है भाग्योदय प्रारंभ हुआ, धनार्जन बहुत अच्छे तरीके से प्रारंभ हुआ। अब ये रेखा सीधे के सीधे यहाँ पर आकर के रुकी है और ये उम्र हो जाता है करेक्ट फिफ्टी थ्री या फोर। तो फिफ्टी थ्री फोर तक तो पूरा लक है, यानी जो कुछ भी चाहेंगे सब प्राप्त होगा, अर्निंग कंटिन्यू रहने वाली है, सब चीज़ परफेक्ट है। लेकिन शनि जो क्षेत्र है वो दबा हुआ है, तो मन चाह परिणाम ना मिलना, देरी से परिणाम मिलना, चिंतात्मक स्वभाव होना, काम रुक रुक करके बनने जैसे योगों को यह यहाँ पर दर्शाता है। इसीलिए सैटर्न रेमेडी करना यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, ताकि भाग्य में और बढ़ोतरी होने के अंतर्गत आपको आत्मीय संतुष्टि मिल सके। अदरवाइज ये लाइफ में हर चीज़ दे देगा इस प्रकार का भाग्य, लेकिन वो इंटरनल पीस या हैप्पीनेस जो एक सेटिस्फेक्शन है, ये तीनों चीज़ें फिर मिलना थोड़ा मुश्किल देखने को मिलता है। वहीं बात करेंगे सूर्य के विषय में, तो सूर्य की रेखा आपकी मस्तिष्क रेखा के ऊपर से प्रारंभ होती दिख रही है और इस कंडीशन में आप जैसे जातक अपने खुद के पराक्रम, खुद के बलबूते पर, खुद के मेहनत के बलबूते पर अपना अच्छा नाम, इज्जत, सम्मान समाज में स्थापित कर पाने में सक्षम रहते हैं। किसी की हेल्प नहीं मिलती आप जैसे जातकों को, सब करते हैं खुद जो है खुद के दम पर। इसलिए ये थोड़ा संघर्ष में जीवन दर्शाता है, लेकिन इन्हीं सारी रेखाओं के अनुरूप एक इस बहुत अच्छा खासा आपके रेक्टेंगल का साइन अवेलेबल है, जिसमें मंगल का भी इन्वॉल्वमेंट है। तो मंगल कारक होता है भूमि का, और सूर्य जो है यहाँ पर आपकी वेल्थ और इन्वेस्टमेंट का कारक है। तो ये अगर इस उम्र की हम बात करेंगे तो ये उम्र अप्रोक्सीमेटली निकल के आता है forty five and forty six, यानी इस उम्र से कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट आपकी लाइफ में रहने वाला है। और सूर्य का इन्वॉल्वमेंट आ जाएगा तब तक सूर्य भी उस समय प्रोमिनेंट एक्टिव हो जाते हैं, तो दूर दूर तक आपका नाम नाम ख्याति बढ़ेगा, खुद का इंस्टीट्यूशन भी ओपन कर सकते हैं, या बहुत बड़ा कोई ना कोई ऐसा काम करेंगे जिसमें हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या बढ़ेगी, क्योंकि सूर्य एम्प्लॉयमेंट देते हैं इस प्रकार के। तो ये फॉर्मेशन एक प्रकार से साम्राज्य योग का भी निर्माण करता है। हालाँकि इन सब के बावजूद हल्के हल्के से क्रॉसेस के साइंस दिख रहे हैं, तो इस बात का प्रमाण है ये कि आपके जीवन में अपने ही लोगों ने आपको धोखा भी दिया है, मिसगाइड मिसयूज किया है, चीट किया है, पिता से वैचारिक अनबन मतभेद रहा है, कार्य के रिगार्डिंग अनसेटिस्फेक्शन अनस्टेबिलिटी भी रही है, यानी जॉब के रिगार्डिंग, वो जो है वर्क के रिगार्डिंग। लेकिन इन सारी चीज़ों से निकल कर पार होकर के आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं और बहुत मजबूत शाखा यहाँ पर वी सिंबल की भी बनते दिख रही है बुध और सूर्य के बीच में, जिसमें जिसे यशस्वी योग कहते हैं, जो कि संघर्ष के बाद मिलने वाले सफलता को दर्शाता है, खुद के दम पर जो है प्रॉपर्टी बनाने की योगों को दर्शाता है। और इस कंडीशन में मान सम्मान प्रतिष्ठा में कोई आंच नहीं आती। तो इसीलिए जो भी व्यक्ति आपके जीवन में धोखा दिए हैं, बदनाम किए हैं या एक प्रकार से आपको तकलीफ दिए हैं, वो उल्टे पांव वापस आपके पास चल करके आएंगे, आप इतने समृद्धवान हो जाएंगे। तो ये फॉर्मेशन आपके हथेली में बहुत अच्छा दिखा और प्रॉपर्टी के तो बहुत शानदार योग आपके सूर्य पर दिख रहा है और मंगल का इन्वॉल्वमेंट अच्छा है।
इसीलिए इन्वेस्टमेंट करते रहना आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें एक पॉजिटिव पॉइंट ये रहेगा कि मनी ट्रायंगल ओपन है तो पैसा वैसे भी रुकना नहीं है तो इन्वेस्टमेंट करते रहने से पैसा का प्रॉपर यूटिलाइजेशन जीवन में आपको देखने को मिलने वाला है। मरकरी की स्थिति पर जब एक से अत्यधिक रेखा होती है तो ये मीठी बोली आकर्षित व्यक्तित्व मल्टीपल लैंग्वेजेस के नॉलेज को कैलकुलेशन जैसी चीज़ों पर बहुत अच्छी पकड़ को भी दर्शाता है। इसके अलावा जो कन्विंसिंग स्किल है बहुत अच्छी होती है। किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे काम निकलवाना है, ये सारी जो कैपेबिलिटी है आप जैसे जातकों में बहुत अच्छा देखने को मिलता है और अट्रैक्टिव नेचर पर्सनैलिटी भी ये देता है। तो इस कंडीशन में ईजिली अपोजिट जेंडर भी अट्रैक्ट होने वाले रहते हैं या दूसरे लोग भी ईजिली अट्रैक्ट हो जाने वाले रहेंगे क्योंकि आपका नेचर या जो पर्सनैलिटी है या जो टॉकिंग सेंस है बहुत ज़्यादा पोलाइट या एक प्रकार से स्थिरता वाला देखने को मिलेगा, जो कि कहीं ना कहीं लोगों को एक प्रकार से अट्रैक्ट करने के साथ आपके साथ अटैच्ड भी करेगा। तो इस कंडीशन में बहुत सारे लोग आपके पास सिर्फ अपना दुख दर्द आपसे साझा करने आएँगे, आपके पास सिर्फ हील होने आएँगे। आप बहुत अच्छे हीलर भी हैं, यानी अपनी बातों से मोटिवेट कर पाने की जो सक्षमता है या कन्विंस कर पाने की जो सक्षमता है बहुत अच्छी है। मरकरी ऐसा देता है और ये ऐसा मरकरी जीवन में कभी काम की और धन की कमी होने नहीं देता। आपके हथेली में दो यूनियन लाइन है तो दो बार गहरा अटैचमेंट रिलेशन को ये दर्शाता है। और हृदय रेखा के अंत में जब गोपुच्छ की आकृति होती है तो गुड सेंस ऑफ ह्यूमर और फ्लर्टी रोमांटिक नेचर भी ये देता है। हृदय रेखा में से मल्टीपल्स लाइन जब ऐसे नीचे की तरफ आती है तो अपनों से बहुत ज़्यादा धोखा मिलना या इमोशनल हर्ट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बनते हैं। आप अधिकतर मामलों में पैसा संबंधी व्यवहार मत रखिएगा क्योंकि आपका खुद का दिया हुआ पैसा आपको वापस लेने में तकलीफ आ सकती है। और इस प्रकार की हार्ट लाइन हेल्थ के लिए भी ज़्यादा ठीक नहीं होती, तो अपने हेल्थ के ऊपर ध्यान देने के अंतर्गत पसीना निकलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपकी हार्ट लाइन जो है लेयर पे लेयर होकर के चल रही है। तो इस कंडीशन में कोलेस्ट्रॉल, ब्लड प्रेशर की शिकायत जैसे योग भी बनते हैं। तो पसीना निकलना अर्थात फिजिकल एक्टिविटीज़ को बढ़ाना ज़रूरी है। वहीं जो आपकी हृदय रेखा है, एक तो शनि पर आकर के वी सिंबल बनाई, तो ये एक प्रकार से करियर ओरिएंटेड, मनी माइंडेड और self focused type of personality को, प्रैक्टिकल एटीट्यूड पर्सनैलिटी को और थोड़ा हिडन टाइप ऑफ नेचर को, जिसके तहत अपना दुख दर्द ज़्यादा किसी से साझा न करने के योगों को दर्शाता है। लेकिन ओवरलैप करके एक रेखा जो जुपिटर पे जा रही है, ये इमोशनल नेचर को फिर रिप्रेजेंट करता है, जिसके तहत आप लाइफ में चाहे कितने ही प्रैक्टिकल क्यों ना हो जाए, हमेशा फाइनल डिसीजन इमोशन बेस्ड ही लेते हुए देखने को मिलेंगे। दिल के बहुत साफ या दिल से ही अत्यधिक सोचने वाले यहाँ पर आप रहेंगे। दूसरों को बहुत जल्दी माफ़ कर देने वाले होते हैं, बहुत बड़े दिल के देखने को मिलते हैं। और जो भी व्यक्ति आपसे कनेक्टेड रहेगा बहुत फायदे में रहेगा, क्योंकि आप अपने लोगों के लिए बहुत हद तक कर गुजर जाने वाले रहेंगे। शौकीन किस्म का नेचर देता है, थोड़ा आराम प्रिय ये व्यक्तित्व देता है। और बाकी इसके अलावा देखा जाए तो बस ये है कि इमोशनल नेचर डेफिनेटली रहेगा, होना भी चाहिए हर इंसान में, लेकिन इमोशंस को अपने कभी भी वर्क प्लेस पर जितना हो सके यूज़ ना करें, क्योंकि वहाँ पर आपका मिसयूज़ किया जा सकता है।
यहाँ देखेंगे माइंड लाइन के बारे में तो पहले आपके माइंड लाइन में मंगल का इन्वॉल्वमेंट बहुत बहुत था। मंगल के इन्वॉल्वमेंट में क्या होता है कि एक तो एग्रेशन बहुत ज़्यादा आता है, दूसरा ओवर कॉन्फिडेंस बहुत रहता है, थर्ड बहुत फटाफट काम करने की चेष्टा होती है है। तो ये जो कॉम्बिनेशंस दिख रहे हैं ये उम्र तकरीबन 22 हार्डली दिख रहा है। 22 के बाद से आप खुद के दम पर अत्यधिक काम करने लगे और क्योंकि प्रोग्रेस लाइन यहाँ पर निकलने लग रही है। और इसके अलावा माइंड लाइन में जो मंगल का इन्फ्लुएंस है वो आना बहुत कम हो गया उसके बाद से। तो यहाँ पर जो माइंड लाइन है वो कुल मिलाकर के स्ट्रेट चल रही है, लेकिन एक प्रकार से डबल मेंटेलिटी भी आपके जीवन में रही थी उम्र तकरीबन 28 से लेकर के 32 एंड 3 के एज में। इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न लाइफ में रहा, भागा दौड़ी बनी रही, हर क्षेत्र में हाथ आजमाने का मन इस एज में आपको किया है। और इसके पहले तक भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस वरीज रही। आपकी माइंड लाइन थोड़ा सा एक प्रकार से यहाँ पर फैल करके थोड़ी चलती हुई दिख रही है उम्र तकरीबन 35 तक। तो 35 तक तो स्टेबिलिटी मेंटल लेवल पे कम दिख रही है। 35 जाकर के माइंड लाइन में स्थिरता बहुत अच्छी आ रही है और हल्का सा बायफोर्क हो रहा है। तो ये है कि आपका फोकस भी बढ़ गया है और एक प्रकार से जो बेफिजूल की भागा दौड़ी उसमें बहुत ज़्यादा कमी आई है उम्र तकरीबन 33 या 34 के एज से। और ओवरऑल की अगर बात करें तो माइंड लाइन आपकी हथेली में स्ट्रेट है, जिसके कारण स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर होता है, लॉजिकल पर्सनैलिटी को ये क्रिएट करता है, एनालिटिकल पर्सनैलिटी बनाता है, लाइफ में जो भी एक्सपीरियंसेस गेन किए उसके बिहाफ पे अच्छे डिसीजंस लेते हुए पाए जाते हैं, दूरदर्शिता भी देता है, रिसोर्सफुल पर्सनैलिटी देता है और माइंड लाइन स्ट्रेट और लॉन्ग भी है तो लॉन्ग हार्ड और डीप स्टडीज भी देता है। तमाम तरह के रिसोर्सेज को अचीव कर पाते हैं और हमेशा अपॉर्चुनिटी की तलाश में भी देखने को मिलते हैं। तो ये माइंड लाइन जीवन में कभी भी विफल होने नहीं देती, पीछे व्यक्ति को नहीं खींचती, जितना हो सके तरक्की ही देती है, उन्नति ही देती है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप जैसे ज़्यादा तक प्रेशराइज सिचुएशन में और स्ट्रांगली रिएक्ट करते हैं और हर मुसीबत परेशानी को जो है अच्छे से झेल पाने की सक्षमता रहती है। यहाँ पर एक प्रकार से माइंड लाइन में 27 के एज में भी थोड़ा स्ट्रेस दिख रहा है, 25 एंड 6 में हेल्थ रिगार्डिंग इशू दिख रहा है। इसके जस्ट बाद में स्पाउस लाइन यानी गार्जियन एंजल लाइन भी देख रही है, जिसके कारण स्पाउस सपोर्ट मिलना या अटैचमेंट उनसे अच्छे रहने के योग दिख रहा है। 28 के एज से आपकी सेल्फ मेड लक लाइन से स्टार्ट हुई और यहाँ देखेंगे तो ट्रायंगल के फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेंगे। ये सारे ट्रायंगल्स इन्वेस्टमेंट कराते हैं, लाइफ में हमेशा कुछ ना कुछ नया काम कराते रहते हैं, इसीलिए इन सारी रेखाओं को स्ट्रेस लाइन नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ ये लाइफ में चैलेंजेस तो लाते हैं। दूसरी बात यह है कि सपोर्टिव लाइन है, इसलिए लाइफ में डरने वाली बात है नहीं, हमेशा आपको किसी ना किसी का सहयोग मिलता रहेगा। इवन स्ट्रेंजर का भी सपोर्ट मिलेगा जब आपके ऊपर डिफिकल्टीज या किसी प्रकार का ट्रबल आएगा, जिससे आपका स्ट्रेस वरीज कम होगा और जो ड्रीम डिजायर एम्बिशन है वो सब कंप्लीट होते हुए देखने को मिलेगा। फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग एक और इशू आपको तकरीबन 29 से 31 के मिड में था। अदर अदरवाइज देखेंगे तो इसके बाद कोई दिक्कत ऐसे दिख नहीं रही है। एक मनी लॉस दिख रहा है 38 के एज में, बाकी उसके बाद भी फेट लक लाइन में कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी तो भाग्य में मजबूती निश्चित रूप से देखने को मिलेगा।
जीवन रेखा में विभाजन होना यात्राओं का सौभाग्य देता है, तो छोटी मोटी यात्राओं से लेकर के देश विदेश की भरपूर यात्राओं का सौभाग्य मिलेगा। आयु लंबी रहेगी, सहयोग निश्चित रूप से मिलते रहेगा दूसरों का। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे आप तो इंटरनल मार्क्स से देखेंगे आपकी इंटरनल मार्क्स डेवलप ठीक है, तो शारीरिक गठन वैसे ठीक दिख रहा है आपका। हार्ट लाइन थोड़ा सा डिस्टर्ब है तो हेल्थ के ऊपर थोड़ा प्रिकॉशन रखने की ज़रूरत है। बाकी रोग प्रतिरोधक क्षमता ऐसा मार्क्स अच्छा देता है। आउटर मार्क्स भी डेवलप ठीक है, इस कंडीशन में मेंटली भी स्ट्रांग देखने को मिलते हैं, यानी किसी भी विपरीत परिस्थिति में एक प्रकार से हार नहीं मानते। शुक्र की स्थिति भी बहुत बढ़िया जा रही है, जो लग्जरियस लाइफ का मेन कारक है, तो जीवन में तमाम तरह के सुख सुविधा को अर्जित कर पाने में निश्चित रूप से सक्षम रहेंगे। और यहाँ की जो थोड़ी आड़ी रेखा ये अनावश्यक चिंताएं देती हैं, जो कि ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग और फैमिली प्रेशर के द्वारा आता है, लेकिन कोई बहुत मेजर इशू नहीं है क्योंकि लाइफ लाइन से इसका कोई भी कनेक्शन नहीं आ रहा है। यहाँ पर देखेंगे तो माइंड लाइन से एक बहुत स्ट्रॉन्ग लाइन आपके हार्ट लाइन से कंजंक्ट है, तो ये थोड़ा सेक्रीफाइसेस कराती है। उम्र तकरीबन 37 से लेकर के 44 के मिड में, तो थोड़ा मेहनत ज़्यादा रहेगा, लेकिन इसके जस्ट बाद में इन्वेस्टमेंट लाइफ में बहुत अच्छा होने लगेगा आपका। मून लक लाइन से मून से ही झुकाव लेकर के लक लाइन भी निकला है, तो मन का ज़्यादा सुनेंगे। पैसा रुकने नहीं वाला है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, तो ज़्यादा धन भी अपने पास ना रखें। और लेफ्ट हैंड में भी देखें तो मून लक लाइन है, तो मदर सपोर्ट पहले बहुत अच्छा मिलता है, देन आफ्टर स्पाउस के आने के बाद भी लाइफ में अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिलता है। एक स्ट्रेस अगेन यहाँ पर दिखा 31 से 34 के मिड में हेल्थ रिगार्डिंग और फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग। बाकी सूर्य की स्थिति की बात करें तो सूर्य पर भी वी सिंबल का साइन है, जो अच्छा खासा वेल्थ को इंडिकेट करता है। तो ओवरऑल ग्रोथ अच्छा है, सेल्फ मेड लक लाइन्स भी है आपके हाथ में, तो जो भी कुछ चाहेंगे निरंतर ग्रोथ करेंगे, बस धार्मिक रहें, वही आपका लक इनहेंस करते रहेगा। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों को उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।